मौजूद है moinul haq stadium में और आज बिहार और छत्तीसगढ़ का मैच हो रहा है, रणजी मैच, लेकिन कोई कारणवश यहाँ पे मैच को स्थगित कर दिया गया है। प्लेयर्स नहीं खेल रहे हैं, लेकिन जो क्रिकेट प्रेमी हैं काफ़ी खुश दिख रहे हैं और यहाँ पे मौजूद है मैच ही देखने को। तो क्या कुछ इनका कहना है मैच को लेकर, आपको बता दें कि बीते दिनों मुंबई वर्सेस बिहार की भी मैच हुई थी जिसमें बिहार हार गई थी। तो उनका क्या कहना है, कैसा गेम प्ले हो, साफ तौर पे हम जुड़ते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम रिंटू रंजन है।
Bihar vs mumbai match देखे थे?
हाँ देखे थे।
क्या बिहार तो हार गई थी, तो कहाँ कहाँ कमी आपको लगी?
हाँ हार गए। कामी ग्राउंड देखिए एक बार, सब स्टेडियम देखिए।
हाँ, स्टेडियम तो गलत है, लेकिन अगर पिच की बात करें, वहाँ पे गेम में बिहार हार गई, मुंबई जीत गई, तो कहीं ना कहीं तो मुंबई में होगा ना दम।
हाँ। पिच में कुक हाँ हाँ। हाँ मुंबई तो अच्छा अच्छा प्लेयर आए थे, Shivam Dubey, Ajinkya Rahane. तो
तो बिहार में क्या मतलब क्या चाहिए प्लेयर्स के बीच में, प्लेयर में क्या चाहिए खेलने के लिए?
प्लेयर में अच्छा सूझबूझ खेलने के लिए चाहिए।
तो नहीं है बिहार में, तो किसकी गलती आप ठहराएंगे?
नहीं अभी कहाँ से है, अभी खिलाड़ी को गलती है।
खिलाड़ी की गलती है।
हाँ अभी खेलने के लिए सीखना चाहिए अच्छा से।
अच्छा, छत्तीसगढ़ वाले मैच देखने के लिए क्या उम्मीद लगा है, बिहार जीतेगा?
बिहार नाइन्टी सेवन पर सेवन है।
अच्छा, तो क्या लगता है?
क्या लगेगा आप, आप भी सो- हाँ तो नाइन्टी सेवन पर सेवन हो गई ना।
97 पिछले बार तो 100 ही था। हाँ, तो थोड़ा सा बढ़ रहा है धीरे धीरे।
हाँ। <laughs> बढ़ेगी।
जी बिल्कुल, देखिए और भी लोगों से बात करते। क्या नाम हुआ सर?
आलोक।
मैच देखे थे मुंबई वाली?
हाँ देखे थे।
क्या कहेंगे, किसकी गलती थी, क्या मैच में होना चाहिए था?
अब वो लोग प्रैक्टिस का उनका गलती था, पहले से प्रैक्टिस किए वो रहते अच्छा से तो जीतते वो लोग, लेकिन अच्छा खेला मुंबई, अच्छा खेला मुंबई जीता।
मुंबई तो अच्छा खेला ही तभी तो जीता। छत्तीसगढ़ की मैच हो रही है, क्या बोलेंगे? छत्तीसगढ़ से मुकाबला है,
हाँ छत्तीसगढ़ का तो मुकाबला है, लेकिन बिहार अच्छा खेले, हम यही उम्मीद करेंगे, अच्छा प्रैक्टिस करे लोग खेले।
मतलब इस बार उम्मीद लगाएं कि जीत सकती है?
हाँ हाँ इस बार इस बार जीतेगा बिहार।
जी देखिए यहाँ पे जितने भी दर्शक हैं, क्या नाम हुआ सर?
रुपेश कुमार।
मैच देखे थे मुंबई वाली?
हाँ, मैच देखे थे दो दिन आके।
क्या कमी लगी आपको?
मैच वही खिलाड़ी में प्रैक्टिस की कमी थी। मुंबई के खिलाड़ियों को जो सुविधा मिलती है वो बिहार के खिलाड़ियों को नहीं मिल पाती है।
तो किसकी गलती ठहराएंगे?
यहाँ के बोर्ड की सबसे बड़ी गलती है। बोर्ड, हाँ, बिहार क्रिकेट बोर्ड की बहुत बड़ी गलती है कि ना तो सही स्टेडियम प्रोवाइड करा पाती है ना सही सुविधा, इसीलिए खिलाड़ियों की ऐसी हालत होती है।
बोर्ड की गलती है। अच्छा, इस बार छत्तीसगढ़ से मैच हो रही है तो क्या कहेंगे?
हाँ, छत्तीसगढ़ के मैच में उम्मीद करते हैं कि बिहार अच्छा खेलेगा।
अभी मैच तो इसे देखने को खेलने को नहीं मिल रहा है, क्या कारण है?
अभी कारण नहीं, अभी तुरंत आई हैं हम, अभी इसके का इसका।
जी बिल्कुल, देखिए यहाँ पे कुछ लोग हैं जो जनता है जो देख रही है मैच को, साफ तौर पे आप देख सकते हैं। हम इनसे जुड़ते रहेंगे और हम जानेंगे।
तेंदुलकर के सामने इसके सामने क्या है।
क्या मुंबई वाली मैच देखे थे आप?
मुंबई का मैच देखे थे बिल्कुल, इसमें मुंबई की टीम जीती थी, बिहार की टीम चारों खान निश्चित हो गई थी।
कौन जीता था? किसकी ग-, मतलब गलती ठहराएंगे?
गलती यहाँ पर भारतीय टीम के जो खिलाड़ी थे Ajinkya Rahane, वो तो यहाँ पर आए लेकिन खेल नहीं पाए।
जी
ये बात की गलती हमारे पूरे बिहार वासियों का है। लेकिन सबसे बड़ी दुर्व्यवस्था bihar cricket association का है।
जी।
जहाँ पर क्रिकेट नाम के दो दो टीम यहाँ उतर जाते हैं। अगर ऐसा हाल रहा तो आने वाले समय में चार टीम भी बिहार से खेलेगी और कहे कि हम भी बिहारी हैं, हम चार टीम के साथ खेलने के लिए तैयार हैं। अगर ऐसी व्यवस्था रही तो बिहार की स्थिति कभी भी आगे, हम जो चाहते हैं कि सचिन तेंदुलकर और सुनील गावस्कर जैसे खिलाड़ी पैदा हो, वो असंभव है, क्योंकि यहाँ पर हर खिलाड़ी का ट्रेनिंग के साथ साथ यहाँ पर जो है दूसरी समस्या यह है कि खिलाड़ियों के बीच में असुविधाओं का बहुत बड़ा यह माहौल है।
जी।
एक खिलाड़ी को तभी हम तैयार कर सकते हैं, एक अच्छा खिलाड़ी बनाने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारी मानसिकता अच्छी होनी चाहिए, उसके बाद हमारी सोच और रणनीति पर विचार होना चाहिए। अगर हम लाख कोशिश करेंगे, ग्राउंड पर खिलाड़ी नहीं, खिलाड़ी मैच के पिच पर खेलता है।
जी, क्या लगता है इस बार छत्तीसगढ़ वाले मैच में कौन जीत सकता है?
इस बार भी कमोबेश स्थिति वही है कि छत्तीसगढ़ की टीम ही जीतेगी। जैसा बिहार की मानसिकता ही नहीं है खिलाड़ियों के बीच में अच्छी, यहाँ तो हर खिलाड़ी के बीच में मानसिकता है कि हम टीम में रहेंगे या नहीं रहेंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है।
जी बिल्कुल, तो साफ तौर पे आप सुन रहे हैं जितने भी दर्शक आए हैं, साफ तौर पे इनका कहना है कि इस बार भी छत्तीसगढ़ जीत सकती है। देखिए पिछले बार मुंबई जीती थी, करारा हार मिला था बिहार को, और इस बार भी यही नज़ारा सामने आ रहा है। इनका कहना है कि इस बार भी छत्तीसगढ़ ही जीतेगी और बिहार फिर से हारेगा। कहीं ना कहीं एसोसिएशन की गलती है और टीम की भी गलती है, तो देखना लाजमी रहेगा क्या सच में छत्तीसगढ़ जीतती है या नहीं। बने रहे kashish news के साथ, मैं काजल सर्वेश।